हेलो बच्चों, welcome to Vidyamandir classes. ये क्यूज नंबर सिक्स है आपका और ये एटॉमिक स्ट्रक्चर पे बेस्ड है, ठीक है। आपने क्यूज स्टोइकियोमेट्री का दे चुके हो सब, अब क्यूज स्टार्ट हो चुके हैं, वो है टोटली बेस्ड किस पे है, एटॉमिक स्ट्रक्चर पे। इससे पहले एटॉमिक स्ट्रक्चर वन का क्यूज हुआ था और अब एटॉमिक स्ट्रक्चर टू का क्यूज है। तो और इसके सॉल्यूशन यहाँ देखो, पहला उसने स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन दिया है, बोला है कि Bohr theory account to stability of line spectrum of L I plus ion. हम दो तरह से इसे क्वेश्चंस को कर सकते थे। पहला, उसने लाइन स्पेक्ट्रम जैसे ही बोला तो इस लाइन स्पेक्ट्रम के बेसिस पे बोहर ने लाइन स्पेक्ट्रम को एक्सप्लेन नहीं किया था। और एक बात कि बोहर थ्योरी जो थी वो सिंगल इलेक्ट्रॉन स्पेसीज के लिए था, इसने एल आई प्लस में कितने इलेक्ट्रॉन्स है, टू इलेक्ट्रॉन्स है। तो ये पहला तो स्टेटमेंट गलत ही है, नहीं उन्होंने लाइन स्पेक्ट्रम की बात की थी और नहीं मल्टी इलेक्ट्रॉन की बात की थी, एक इलेक्ट्रॉन के लिए उसने स्पेसिफाई एक्सप्लेन किया था। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो चुका है, गलत। सेकंड स्टेटमेंट है Bohr theory was unable to explain the splitting of a spectral line in the presence of magnetic field. हाँ, ये बिल्कुल सही बोला है कि जो स्प्लिटिंग ऑफ स्पेक्ट्रल लाइन की बात कर रहे हैं हम लोग, इस तरह से स्प्लिट करता था मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करते हैं, ये इसे एक्सप्लेन नहीं किया था, इसे भी बोहर ने एक्सप्लेन नहीं किया था। तो ये सेकंड स्टेटमेंट तो उसने सही लिखा है कि अनेबल टू एक्सप्लेन, उसने क्या बोला है, अनेबल टू एक्सप्लेन। हाँ, ये बिल्कुल सही था, ये स्टेटमेंट सही है। तो स्टेटमेंट वन इज फॉल्स और statement two is true. B option क्या होगा आपका, करेक्ट होगा। आ रहा है सब में समझ में? यहाँ आ जाओ। The third line of Balmer series correspond to the electronic transition between which Bohr orbit in hydrogen. Third line n equal to क्या है, थ्री, ठीक है। Third line of Balmer series, third line का मतलब जैसे ही उसने बोला, ये इसने कौन सा लाइन बोल दिया है, गामा लाइन की बात कर दी है, ठीक है। थर्ड लाइन बोले या गामा लाइन बोले, तीनों क्या है, दोनों क्या है, सेम चीज ही है। अब यहां सुनना उसने क्या बोला है, n equal to one, n equal to two, n equal to three, n equal to four और n equal to हमारा फाइव। उसने क्या बोला है, उसने बोल रखा है third line of Balmer series, यही बोला है क्या। बाल्मर सीरीज का हमें पता है कि एन वन क्या होता है बाल्मर सीरीज के लिए, टू होता है, ये हमारा बाल्मर सीरीज के लिए है।
ये हमारा क्या है, बाल्मर सीरीज के लिए। पर उसने बोला है थर्ड लाइन, मतलब फर्स्ट लाइन हमारा बाल्मर सीरीज के लिए कौन सा होगा, ये हमारा फर्स्ट लाइन है, इसी को हम लोग क्या बोलते थे, फर्स्ट लाइन, और इसी को हम लोग क्या बोलते थे, अल्फा लाइन। पढ़े हम लोग। ये हमारा एन इक्वल टू फोर पे हमारा क्या है, सेकंड लाइन, और ये हमारा क्या हो गया, बीटा लाइन। थर्ड वाले आ जाओ। उसने बोला है क्वेश्चन में कि थर्ड लाइन है, हाँ थर्ड लाइन है, लो थर्ड लाइन है। यहाँ ये क्या है, हम इससे क्या बोल सकते हैं, गामा लाइन या थर्ड लाइन बोल दे, वो दोनों क्या है, सेम चीज है। बोला है कि third line of Balmer series correspond to the electronic transition between which Bohr orbit in hydrogen, मतलब कहां आ रहा होगा। बोहर थ्योरी में हमें क्या पड़ता है, ट्रांजिशन कहां से स्टार्ट होती है, टू से, मैंने टू पे आता है, एन इक्वल टू वन है, वो कहां आता है, टू पे आता है, तो एन कहां से आएगा, फाइव, थर्ड लाइन से बोला है टू पे आएगा, मतलब ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारा, फाइव टू टू। ट्रांजिशन कौन सी हो रही है, फाइव टू टू ट्रांजिशन हो रही है। उसने इस बार स्टेटमेंट सीधा नहीं बोला कि हमारा कोई ऑर्बिट किसी बात नहीं की कि फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट है या सेकंड एक्साइटेड स्टेट है या थर्ड एक्साइटेड स्टेट है, इसकी कुछ बात नहीं की। उसने सीधा बोला third line of Balmer series है। जैसे ही उसने third line of Balmer series बोला, मतलब वो क्या है, गामा लाइन की बात कर रहा है, मतलब एन इक्वल टू फाइव, फाइव से ट्रांजिशन हो रहा है, और बाल्मर सीरीज के लिए हम लोग जब ट्रांजिशन करते हैं तो एन इक्वल टू कहाँ आता है, टू पे आता है, तो ट्रांजिशन जो है वो क्या है, फाइव टू टू है। आ जाओ थर्ड क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन अच्छा है, देखना यहाँ से क्या पूछा है। The sample of hydrogen atom electron transist transist from six to second orbit in multi step. हाँ सही है, सिक्स से कहां आ रहा है, सेकंड पे आ रहा है। Then total spectral line without Balmer series will be, मतलब उसने क्या पूछ रखा है कि टोटल स्पेक्ट्रल लाइन बताओ और वो लाइन को नहीं लेना है जिसमें बाल्मर सीरीज आ रहा हो। पहले हम क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चन में, एक तो डायग्राम पहले बना लो, एन इक्वल टू क्या है six, n equal to five, n equal to four, n equal to three, n equal to two और एन इक्वल टू वन। ये है। उसने बोला हम पहले क्या करें, total number of, total number of spectral line निकाल लेते हैं। Total number of spectral line क्या हम फॉर्मूला पढ़े, N two minus N one और N two minus N one plus one divide by two. Six से सेकंड पे आ रहा है तो एन टू क्या हो गया हमारा सिक्स और एन वन क्या हो गया हमारा, ये हमारा क्या हो गया एन टू, ये हो गया हमारा एन टू और ये हमारा क्या हो गया N one. Total spectral line निकाल रहे हैं हम लोग, देख लेना। एन टू क्या है हमारा सिक्स माइनस टू और यहाँ क्या हो गया six minus two, six minus two plus one divide by two. यहां से कितना आ गया फोर और यहां से कितना आ गया फाइव, ट्वेंटी डिवाइड बाई टू, मतलब कितने टोटल स्पेक्ट्रल लाइन आ गए हमारे टेन। अब उसने बोला है कि जो हम उस लाइन को लेना है जो बाल्मर सीरीज को ना एग्जिस्ट करे, विदाउट बाल्मर सीरीज लेना है, तो एन इक्वल टू सिक्स में पहले निकाल लेते हैं कितने बाल्मर सीरीज पे आ रहे होंगे। अब इस फॉर्मूले से तो हमने टोटल निकालने का यह फॉर्मूला था, अब उसने बोला विदाउट बाल्मर सीरीज पे बताओ, तो एन इक्वल टू सिक्स से एक बार टू पे आ रहा होगा, एन इक्वल टू फाइव से टू पे आ रहा होगा, एन इक्वल टू फोर से टू पे आ रहा होगा और एन इक्वल टू थ्री से टू पे आ रहा होगा। मतलब इतनी पॉसिबिलिटी है कि बाल्मर सीरीज की ट्रांजिशन हो रही होगी। एक बार सिक्स से टू पे आ रहा होगा, फाइव से फाइव से टू पे आ रहा होगा, फोर से और फिर थ्री से। मतलब चार ऐसा स्पेक्ट्रल लाइन है इसके अंदर, चार ऐसा स्पेक्ट्रल लाइन है इसके अंदर जिसमें बाल्मर सीरीज को एग्जिस्ट कर रहा है, बाल्मर सीरीज उसमें आ रहे हैं। तो मतलब मतलब टोटल में अगर ये फोर टोटल में से हम लोग क्या करें, फोर घटा दें बाल्मर सीरीज को, टोटल कितने हमारे हैं टेन है, टोटल हमारे कितने हैं टेन, और टोटल में से हम लोग क्या करें, अगर जितने बाल्मर सीरीज पे आ रहे हैं स्पेक्ट्रल लाइन, अगर उसे हम लोग हटा दें, घटा दें तो क्या हो जाएगा, सब्सट्रैक्ट कर दें तो क्या हमें निकल के आ जाएगा total spectral line without Balmer series निकल के आ जाएगा। विदाउट बाल्मर सीरीज पे हमें क्या निकल के आ जाएगा, स्पेक्ट्रल लाइन निकल के आ जाएगा। यही क्वेश्चन पूछा था उसने, स्पेक्ट्रल लाइन के लिए यही पूछा था क्वेश्चन, समझ में आया? ये अच्छा क्वेश्चन था, उसने एक क्वेश्चन बोल दिया, जो हम फॉर्मूला पढ़ते हैं वो फॉर्मूला किसके लिए है, हम लोग वो फॉर्मूला पढ़ते हैं total number of spectral line के लिए। पर इस बार क्वेश्चन उसने पूछा है कि जो स्पेक्ट्रल लाइन टोटल आए हैं उसमें हमें बाल्मर सीरीज नहीं आना चाहिए। अब बाल्मर सीरीज जो आना चाहिए, बाल्मर सीरीज जो है वो किसके लिए है, एन इक्वल टू टू पे ट्रांजिशन होता है, तो बाल्मर सीरीज इसमें नहीं आ रहे हैं। मतलब बाल्मर सीरीज जो आ रहे हैं वो कितने आ रहे हैं, फोर आ रहे हैं। तो अगर हम उसमें से घटा दें चार को, फोर को, तो हमें क्या निकल के आ जाएगा, total number of spectral line without Balmer series. समझ में आ गया?
थर्ड आ जाओ। Number of possible spectral line which may be emitted in Brackett series in hydrogen atom. If electron present in ninth excited level return to ground state level. ठीक है, एक चीज उसने मेंशन कर दिया ब्रैकेट सीरीज इस बार। ठीक है, ब्रैकेट सीरीज की बात कर दी है उसने। मैं पहले बना लेता हूं n equal to one, n equal to two, n equal to three, n equal to four. Ninth excited state बोला है उसने। नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट मतलब n की वैल्यू क्या है, टेन है। n की वैल्यू नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट मतलब n की वैल्यू क्या है, टेन है। n equal to five, n equal to six, n equal to seven, n equal to eight, n equal to nine और n equal to ten. ठीक है, अब उसने पूछा है कि Brackett electron present in ninth excited return कहाँ कर रहा है, ग्राउंड स्टेट पे, पर वो पहले कहाँ आ रहा है, हाई ब्रैकेट सीरीज पे, मतलब वो ब्रैकेट सीरीज से आया है फिर वहां से ग्राउंड स्टेट पे आ रहा है। कितनी पॉसिबिलिटी है कि ब्रैकेट सीरीज पे आ रहा होगा। पहली बात, लाइमन के लिए हम लोग क्या पढ़ते हैं, लाइमन के लिए हम लोग क्या पढ़ते हैं, एन वन की वैल्यू वन। बामर के लिए क्या पढ़ते हैं हम लोग, एन एन वन की वैल्यू टू। पाश्चन सीरीज के लिए क्या पढ़ते हैं, N one equal to three. और ब्रैकेट सीरीज के लिए हम लोग क्या पढ़ते हैं, N one equal to four. यही पढ़ते हैं क्या। अब यहां से कितनी पॉसिबिलिटी है पहले हम देख लेते हैं। एक बार कहां से आ रहा होगा, टेन से फोर पे आ रहा होगा। एक बार कहां से आ रहा होगा, नाइन से फोर पे आ रहा होगा, एट से फोर पे आ रहे होंगे, सेवन से फोर पे आ रहे होंगे, सिक्स से फोर पे आ रहा होगा और फाइव से फोर पे आ रहा होगा। One two three four five six, मतलब सिक्स लाइन है जो ब्रैकेट सीरीज पे आ रहा है। नाइन्थ एक्साइटेड स्टेट मतलब n equal to ten, six ninth excited state करने का मतलब कहा एन इक्वल टू टेन। और कितने लाइन, कितने स्पेक्ट्रल लाइन आ रहे हैं हमारे एन इक्वल टू फोर पे। ब्रैकेट सीरीज बोल रखा था उसने, अब वहां से वो ग्राउंड स्टेट है, तो वही पूछ रखा था कि ब्रैकेट सीरीज में पहुंचने के बाद कितने स्पेक्ट्रल लाइन है जो ग्राउंड स्टेट पे पहुंच रहे हैं। तो ब्रैकेट सीरीज पे कितने आ रहे हैं, सिक्स लाइन है, और इस लाइन के बारे में उसने बाकी टोटल नंबर ऑफ लाइंस पूछे हैं। टोटल नंबर ऑफ लाइंस पूछा ही नहीं है, बस पूछा है कि ब्रैकेट लाइन पे जो पहुंच रहा है लाइनें वो क्या है, कितने पहुंच रहे हैं और कितनी पॉसिबिलिटी है स्पेक्ट्रल लाइन की। तो हमें क्या पता था ब्रैकेट सीरीज के लिए एन की वैल्यू क्या होती है, फोर होती है। हमने क्या निकाल लिया कि टोटल नंबर कितने स्पेक्ट्रल लाइन हमें ब्रैकेट सीरीज पे पहुंच रहा होगा। तो इसकी जो वैल्यू थी वो हमारे क्या है, B equal to B answer है इसका, सिक्स ही है इसका आंसर। लास्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन पे आ जाओ। What is the shortest wavelength in Pfund series of helium plus ion. Pfund series के लिए जैसी बोला उसने तो हमारा एन वन क्या हो गया, फाइव। अब उसने शॉर्टेस्ट वेवलेंथ की बात की है, सुनना है यहाँ, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ की बात की है। और शॉर्टेस्ट वेवलेंथ कब होगा, जब हमारा एन टू क्या होता था, इनफाइनाइट, यही होता था। एन टू हमारा क्या था, इनफाइनाइट। जैसे उसने शॉर्टेस्ट वेवलेंथ बोला तो हमें वहां से एन टू की वैल्यू पता चल चुका, और जैसे ही हमें उसे पीफंड सीरीज बोला तो हमें एन वन की वैल्यू पता चल चुका। और तुम फॉर्मूला राइडबर्ग फॉर्मूला पढ़े होगे, one by lambda R H Z square, यहाँ आर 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 एच के जगह आर ले रखा है तो आर ही लेते हैं हम यहाँ, ताकि तुम्हारे आंसर में R Z square one by N one का square minus one by N two का स्क्वायर। यही राइडबर्ग फॉर्मूले पढ़े हो तुम लोग। ये वन बाई लेमडा अभी भी है, आर की वैल्यू तो वो तो कांस्टेंट होता है, राइडबर्ग कांस्टेंट है वो, और जेड की वैल्यू यहाँ किस एटम के लिए बात कर रहा है, हीलियम, तो यहाँ हमारा जेड क्या आ गया, टू, मतलब यहां से हम फोर लिख दूं डायरेक्ट। ये हमारा क्या हो गया, वन बाई एन वन हमारा क्या है, फाइव का स्क्वायर और माइनस वन बाई इनफाइनाइट का स्क्वायर। ये टर्म तो हमारा जीरो हो चुका है, इनफाइनाइट वाले टर्म तो हमारा जीरो हो चुका है। ये हमारा क्या आ चुका, वन बाई लैम्डा आर, यहां से हमारा आ चुका फोर बाई ट्वेंटी फाइव आ चुका। हमें पूछा है किसका, <coughs> वेवलेंथ पूछा है, ये तो हमारा वन बाई लेमडा आया है, मतलब वन बाई लेमडा की वैल्यू आई है। हमें लेमडा निकालने के लिए देखो यहाँ निकाल रहा हूं मैं, लेमडा निकालना है, ये ले गया मैं, ट्वेंटी फाइव कहाँ आएगा ऊपर, और हमारा फोर आर हमारा कहाँ आएगा नीचे। यही हमारा क्या आएगा, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ आएंगे इस सीरीज का। ठीक है, शॉर्टेस्ट वेवलेंथ के लिए हम लोग पढ़े थे कि जो अगर शॉर्टेस्ट पूछ दे तो एन टू क्या लेना है, इनफाइनाइट। अगर यही लॉन्गेस्ट वेवलेंथ पूछता तब हम लोग एन टू क्या लेते, वन लेते। पर इसमें हमारा एनर्जी की टर्म में भी पूछ सकता था इस क्वेश्चन को कि हमें मैक्सिमम एनर्जी की बात कर देता, उसमें मैक्सिमम एनर्जी ऑफ फोटॉन्स की बात कर देता, तब उसमें भी क्या होता, एन टू इनफाइनाइट होता है। अगर एनर्जी ज्यादा है तो वेवलेंथ तो शॉर्टेस्ट ही होगा, क्योंकि एनर्जी और वेवलेंथ एक दूसरे के इनवर्स रिलेशन है। तो option D is the correct answer है इसका। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The ratio of wavelength of photon corresponding to the alpha line of Lyman series in hydrogen and atoms of beta line of Balmer series of helium plus ion. सही है, पूछा क्या है उसने कि ए अल्फा लाइन के लिए पूछ रखा है हाइड्रोजन एटम के लिए, और हीलियम बीटा लाइन के लिए बाल्मर सीरीज के लिए हमें पूछ रखा है, रेशियो पूछ रखा है दोनों का। पहले हम क्या करते हैं, एक एक करके पहले निकाल लेते हैं। Alpha line of Lyman series जैसे ही बोला, alpha line of Lyman series जैसे ही बोला, तो हमें तो एक चीज तो पता था, अभी पहले क्वेश्चन में तो यही कर रहे थे, सेकंड क्वेश्चन में N one alpha line beta line gamma line. Alpha line क्या होता है, जहां पर स्पेक्ट्रल लाइन आ रहा है, लाइमन कहां आता है, N one equal to one, तो उसका एक वैल्यू ज्यादा, एन वन प्लस वन जो वैल्यू होती है हमारी वो अल्फा लाइन होती है। मतलब इसने एन वन की वैल्यू क्या हो गया हमारा वन, और एन टू की वैल्यू क्या हो गया हमारा टू। तो यहां से मैं क्या वेवलेंथ ही पूछ रखा है, the ratio of wavelength, wavelength, तो राइट ओवर फॉर्मूला लगाओ one by lambda R H, और ये क्या है Lyman, alpha line of Lyman series for hydrogen atom, for hydrogen atom, तो जेड की वैल्यू क्या होगी वन, ठीक है, और यहां से वन बाई वन का स्क्वायर माइनस वन बाई टू का square, one by lambda four, ये किसके लिए निकाल रहे हैं हम लोग, हाइड्रोजन एटम के लिए, ठीक है, लाइमन सीरीज, तो आर एच यहां से हमारा क्या हो गया, ये R H four minus one, यहां से आ गया थ्री बाई फोर। यहां से लेमडा निकाल लो, किसके लिए, लाइमन के लिए, यहां से क्या आ गया four by three R H. ये हमारा किसके लिए आया है, लाइमन सीरीज के लिए हमें वेवलेंथ निकाल के लिए आया। इसी तरह से हम क्या करें, बामर सीरीज के लिए निकाल के लिए आते हैं, यही है बामर सीरीज के लिए। तो हम लोग बामर सीरीज के लिए उसने क्या बोल रखा है, बीटा लाइन, और बामर सीरीज का बीटा लाइन क्या होगा, एन वन तो हमें पता है टू होगा, और बीटा लाइन के लिए हमारी वैल्यू क्या आएगी, ये बीटा लाइन जैसी बोला उसने तो एन टू की वैल्यू उसने बता दिया। अगर अल्फा लाइन बोल देता बामर सीरीज के लिए तब एन वन क्या आ जाता हमारा, एन टू क्या आता थ्री, क्योंकि एन वन प्लस वन जो हमारा होता है वो अल्फा लाइन होता है और एन वन प्लस टू हमारा क्या होता है, बामर सीरीज होता है। तो यहाँ बीटा लाइन बोला है जैसी, या सेकंड लाइन की बात कर देता तो एन टू हमारा क्या उसने वैल्यू दे दी है फोर। आ रहा है समझ में? अब लगा दिया मैंने ये बामर के लिए आर एच। यहां इस बार हीलियम आयन के लिए बात किया है इसने, हाइड्रोजन के लिए नहीं बात किया है। वो किसके लिए बात किया है, हीलियम आयन की बात किया है। तो ये हमारा क्या आ गया four, one by N one मतलब one by four minus one by sixteen. यहां से आ जाओ वन बाई लेमडा बामर, यहां से कितना आ चुका हमारा, ये आर एच फोर है, आर एच इंटू फोर, और यहाँ से हमारे क्या आ गए हमारे four minus three by six, हाँ four minus three by three by sixteen, three by sixteen. ये क्या आ गया हमारा सिक्सटीन लोगे तो यहाँ से सिक्सटीन आ गया, ये हमारा कितने आ गए four, three by four R H हम लेमडा बामर के लिए निकाल लो, देख लो क्या आ जाएंगे four by four by three R H, यही निकल के आ गया क्या। लाइमन के लिए भी वही वैल्यू निकला है, बामर के लिए भी वही लाइन निकला है। तो हमें क्या पूछा, alpha line of Lyman series. आप देख लो यहाँ, यहाँ देख लो रेशियो ही पूछा है, तो alpha line of Lyman series मतलब ये क्या है, वेवलेंथ का ही पूछ रखा था, ये लाइमन के लिए और ये हमारा बामर के लिए। क्या दोनों की वैल्यू सेम आ रखी है क्या? ये है लाइमन के लिए और ये है हमारा क्या बामर के लिए। उसका भी four by three R H और इसका भी four by three R H, रख दो value four by three R H और यहाँ से भी four by three R H. क्या हो गया कैंसिल, वन रेशियो वन का रेशियो है, मतलब ए ऑप्शन हमारा क्या हो गया करेक्ट। ऐसे क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करोगे, बस दोनों को क्या करो, रेशियो पूछा है, दोनों का अलग अलग निकाल लो और रेशियो में रख दो। ये मैंने अल्फा, अल्फा किसके लिए वेवलेंथ निकाल लिया लाइमन के लिए, और ये मैंने किसके लिए निकाल लिया बामर के लिए, और पुट कर दिया वैल्यू। तो वहां से हमें रेशियो ही पूछा था और रेशियो निकल के आ चुका है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट चलते हैं।
अब यहाँ से which transition of the hydrogen spectrum would have the same wavelength as the Balmer type of transition n equal to four और n equal to two. सुनना यहाँ से क्या बोला है कि जो ट्रांजिशन किसके लिए हम लोग पढ़ रहे हैं, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के लिए, किसमें सेम होगा। अगर इसका हम n equal to four ले रहे हैं, n equal to two, पहली बात कि हम लोग क्या निकाल लेते हैं बामर सीरीज के लिए, बामर सीरीज के लिए पहले निकाल लेते हैं कि क्या वेवलेंथ है, फिर हम इसके लिए इनमें ऑप्शन में चेक करेंगे। बामर सीरीज के लिए पहले आ जाओ यहाँ कि हम लोग ये क्या बात कर रहे हैं, बामर सीरीज की बात कर रहे हैं, और वेवलेंथ कैसे निकलेगा, one by lambda R H. Helium atom है क्या, यहाँ कितना हो चुका हमारा फोर का स्क्वायर, और ये हमारा एन वन कितना दे रखा है फोर, टू का स्क्वायर माइनस वन बाई फोर का स्क्वायर सिक्सटीन। यहां से one by lambda R H, ये क्या आ चुका हमारा, सॉरी यहाँ टू का स्क्वायर होना चाहिए और इस मैंने फोर का स्क्वायर लिख दिया। यहाँ से हमारा आ गया फोर। इससे पिछले क्वेश्चन में क्या किया मैंने, फोर ही डायरेक्ट लिखा है, ठीक है। यहाँ देखो फोर आ गया, यहाँ से कितना आ चुका माइनस वन और डिवाइड बाई सिक्सटीन, तो यहाँ से कितना आ चुका हमारा थ्री बाई सिक्सटीन। यहाँ से फोर से फोर कट चुका है, मतलब यहाँ से हमारा लेमडा निकालना चाहे तो क्या आ जाएगा फोर, यहाँ लेमडा ले जाओगे तो ये आ जाएगा हमारा ऊपर में four by three R H. ये हमारा वेवलेंथ आ रहा है। अब उसने पूछा कि कौन सा ऐसा ट्रांजिशन है, कौन सा ऐसा ट्रांजिशन है जिसमें हमारा वेवलेंथ क्या आ जाए, ये आना चाहिए। अब हमें ऐसे क्वेश्चंस को लिए क्या करना पड़ेगा, ऑप्शन से जाना पड़ेगा, पर वो हाइड्रोजन के लिए पूछा है, यहाँ हीलियम के लिए था और ये हाइड्रोजन के लिए पूछ रखा है। अब हम ऑप्शन पहले मैं जो ऑप्शन है मैं बी पहले चेक कर देता हूँ कि वन बाई लेमडा यहां से निकाल रहा हूं मैं, जो मुझे दिख रहा है करेक्ट वो ही मैं पहले ऑप्शन चेक कर दे रहा हूँ। One by lambda R H hydrogen atom के लिए है तो हाइड्रोजन एटम के लिए तो यही होगा। One by N one, N one हमारा क्या है, एन वन हमारा क्या है, वन का square minus one by four, two का स्क्वायर कर दो या फोर डायरेक्ट ही लिख सकता हूं मैं। ये वन का स्क्वायर सुन लेना यहाँ से, ये टू का स्क्वायर कर दो, यहाँ से आ गया one by lambda R H, यहाँ से फोर और यहाँ से one, four minus one by क्या आ चुका हमारा फोर, यहाँ से हमारा क्या वैल्यू आ गया वन बाई लेमडा बराबर R H into three by four. समझ में आ रहा है ये? अब ये फोर कहाँ जाएगा, लेमडा की वैल्यू पूछा है तो लेमडा यहाँ से क्या आ गया हमारा four by three R H. मतलब ये ट्रांजिशन जो हमारा है, ये ट्रांजिशन बी वाला जो है हमारा हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में, उसका वेवलेंथ क्या है, बामर सीरीज के ट्रांजिशन के इक्वल है। आ रहा है समझ में? बामर सीरीज के ट्रांजिशन के n इक्वल टू फोर और n equal to two of helium ion के लिए जो स्पेक्ट्रम का वेवलेंथ आया है वो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के लिए lambda equal to n equal to two और एन इक्वल टू वन पे हमारा क्या आ रहा है, वैल्यू सेम आ रहा है। तो हमारा ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, B is the correct answer. ऐसे सबको देख सकते थे तुम, हमें ये आंसर पता था तो मैंने ये बता दिया केवल। ऐसे तुम्हें चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, चारों ऑप्शन को देखो और देखो किसमें आ रहा है। हाँ, यहाँ से मुझे दिख रहा था तो मैंने कर दिया, पर तुम्हें प्रैक्टिस करने के लिए सब में करना चाहिए कि हाँ क्या सच में सब में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तीनों तीन तीनों ऑप्शन को देख सकते हो तुम, नहीं आ रहा होगा। इन दोनों ऑप्शन को देखो, इसमें आ रहे हैं, इसमें ही आ रहे हैं, इसमें ही four by three R H के इक्वल आएगा बामर के, बल्क और किसी में नहीं आएगा। आ जाओ क्वेश्चन, हाँ ये देखो क्वेश्चन, द फ्लोइंग ट्रांजिशन दे रखा है। अब यहां से देखो एक ई थ्री से कहां आ रहा है, ई वन आ रहा है, एक क्या आ रहा है ई थ्री, हाँ इसमें क्या कर दिया इन्होंने, क्वेश्चन ही गलत ऐड है इसमें। देखो क्या क्वेश्चन था इसमें, तीन ट्रांजिशन थी, ये था क्वेश्चन। एक कहां से आ रहा था, ये आ रहा था, एक आ रहा था, ये आ रहा था, और एक हमारा ये आ रहा था। समझ में आ रहा है? अब मैं देखो दिखा दे रहा हूं, ये था हमारा ई थ्री, ये था हमारा E three to two, E two, और ये हमारा था ई वन। ठीक है, माने इसमें ट्रांजी, अब बताना ई थ्री टू वन आ रहा है, जो पहला ऑप्शन से हम लोग चल लेते हैं ऐसे क्वेश्चन में। ये डायग्राम मत देखना, ये डायग्राम में एक ऑप्शन मिसिंग है, मैं ये डायग्राम नहीं दिखा रहा हूँ, क्वेश्चन में जो दिए होंगे उसमें देख लेना। ये डायग्राम में एक चीज मिसिंग है, ये स्टेप नहीं दिखा रखा है, ये मैंने जो बनाया है वो देखो। ठीक है, ई थ्री ये दे रखा था, हम पहले ऑप्शन से चलते हैं, इनमें से पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ई थ्री से कहां जा रहे हैं हम लोग, वन, ये किसके इक्वल होगा, जितना एनर्जी एब्जॉर्ब उतना ही रिलीज। तो ई थ्री से आ रहा है वन पे, तो क्या होगा, इसके ट्रांजिशन और इसका प्लस, इन दोनों को प्लस कर दे तो क्या होगा, ई थ्री की इक्वल होगा, क्योंकि यही तो है हमारा एनर्जी, यही है, यही है हमारा एनर्जी के टर्म में, यहां नहीं दे रखा, एक मिनट वेट, ये लेमडा के टर्म में दे रखा है, यहाँ लेमडा थ्री, ये लेमडा टू और ये लेमडा वन। तो फिर उस डायग्राम भी तो सही था, ये डायग्राम सही ही था, सही था, सही था, सही था, सही था, ये डायग्राम सही है। ई वन और एनर्जी स्टेप दिखा रखा है, ये ई वन है, ये ई टू है और ये हमारा ई थ्री है, ठीक है। पहला ट्रांजिशन क्या है, ई थ्री से कहाँ आ रहा है, थ्री से कहाँ आ रहा है, वन पे आ रहा है, उसका एनर्जी स्टेट क्या है, तो इन दोनों का ई थ्री और ई वन की एनर्जी इन दोनों की इक्वल होगा क्या, अगर इन दोनों को ऐड कर दें हम लोग तो इसी के इक्वल होगा। तो हम ई थ्री इक्वल टू हम लोग क्या ले सकते हैं, ई थ्री से टू पे आए और ई कहाँ से फिर टू से कहाँ आ जाए, वन पे आ जाए। और एनर्जी बराबर हम क्या जानते हैं, एच न्यू, एच न्यू जानते हैं, तो हम लोग एच न्यू के टर्म में चलते हैं। क्या ए ऑप्शन सही है? हाँ बिल्कुल सही है कि जो इसका एनर्जी होगा वो क्या होगा, इन दोनों के इक्वल होगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, ए ऑप्शन तो करेक्ट है। एच न्यू के टर्म में चले हम लोग, तो यहाँ से क्या बोलते हैं, एच न्यू थ्री, और यहाँ से क्या बोल सकते हैं हम लोग, क्यों कहाँ से आ रहा है, थ्री से टू पे आ रहा है, तो यहाँ इस थ्री से जब टू पे आ रहा है तब क्या है, एच न्यू टू, वो लेमडा की टर्म में बात कर रहे हैं हम लोग, एच न्यू की टर्म में बात कर रहे हैं हम लोग भी, और यहाँ से हमारा एच न्यू वन, ठीक है। अब यहाँ से क्या हम लोग, एच तो कॉमन हो चुका है, एच तो कॉमन हो चुका है तो कैंसिल ही हो जाएगा, लो कॉमन कर दिया मैंने, और यहाँ से एच कॉमन कर दिया, nu two plus nu one, H से एच क्या हो चुका हमारा, यहाँ से क्या आ गया, nu three equal to nu two plus nu one. ये भी ऑप्शन हमारा सी भी करेक्ट हो चुका है। इस तरफ आ जाओ, क्या बी ऑप्शन भी सही है क्या? हाँ, एनर्जी ऑफ थ्री से वन जा रहे थे तुम, यहाँ एनर्जी इक्वल टू थ्री से टू पहुंचे और ये एनर्जी इक्वल टू टू से वन। क्या मैं एस सी बाई लेमडा भी लिख सकता हूं क्या? और इसके लिए थ्री से वन आ रहा है तो उसके लिए वेवलेंथ क्या कितना, निकल रहा है, वेवलेंथ कितना, स्पेक्ट्रल लाइन जब थ्री से वन पे आ रहा है तो वेवलेंथ क्या है हमारा, लेमडा थ्री। <coughs> थ्री से टू पे आ रहा है तो हमारा वेवलेंथ क्या है, S C by lambda two है क्या। और यहाँ से जब टू से वन पे आ रहा है तो हमारा वेवलेंथ क्या है, S C by lambda one. S C तो कॉमन हो चुका, ये हमारा क्या हो जाएगा, one by lambda three, one by lambda one और यहाँ से one by lambda two equal to S C. ये हमारा इक्वल है। एस सी से एस सी क्या हो चुका है, कैंसिल आउट हो चुका है। हमारा जो ऑप्शन है ये क्या आ जाएगा हमारा, one by lambda three equal to one by lambda one plus one by lambda two. मतलब ये ऑप्शन भी हमारा क्या है, सही है। ठीक है, तो हम लोग क्या बोल सकते थे, करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। तो ये ऑप्शन तो मैंने ऑप्शन के टर्म में बता दिया ये कि तीनों ऑप्शन सही है, पर हमें इसका आंसर क्या होता, तो आंसर क्या अगर मारना होता, मार्क करना होता कि ऑल ऑफ दीज क्या है हमारे करेक्ट आंसर है। क्वेश्चंस को कुछ नहीं था, सिंपल क्वेश्चन था। एक क्या था, ई थ्री से चला ई वन पे पहुंच रहा है, तो हम इसका टोटल एनर्जी किसके इक्वल होगा, ई टू से थ्री से टू पे आ रहा है और इन दोनों को हम लोग ऐड कर दें तो ये हमारा एनर्जी थ्री इक्वल टू वन पे जो एनर्जी होगी वो इसके इक्वल होगा। अब मैंने जानता हूँ, फॉर्मूला जानता हूँ, पहले एच न्यू के टर्म में बात कर लिया, फिर मैंने एस सी बाई लेमडा की टर्म में बात कर लिया, बस रिलेशन की बात की थी, मैंने निकाल लिया। तो ऑप्शन मैंने देखा कि ये भी ऑप्शन सही है, ये भी ऑप्शन सही है, ये भी ऑप्शन सही है, मतलब तीनों रिलेशंस आ रहे हैं हमारे। तो आंसर तो करेक्ट एक ही होगा। उसने पूछ रखा है कि ऑल ऑफ दीज क्या सही है, हाँ all of these is the correct answer. आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन में। हाँ ये क्वेश्चन देखना थोड़ा सा, बोला है कि P Q R certain atom energy level है। ठीक है, देखो मैं बना रहा हूँ, पी है ये और ये हमारा क्यू है और ये हमारा आर है। बोला है, अब मुझे कैसे पता, मैंने ये तो बना दिया, मैंने ये तो बना दिया केवल, तो मुझे कैसे पता कि पी ग्राउंड स्टेट है और क्यू उसके बाद आ रहा है और आर उसके बाद आ रहा है। तो उसने बोला है कि एनर्जी जो है ना पी का ज्यादा है, क्यू, पी से ज्यादा क्यू है और क्यू से ज्यादा आर है। हाँ सही है। और उसके लिए हम लोग क्या बोला है कि यहाँ लेमडा वन है, ये लेमडा टू है और ये लेमडा थ्री है। As a wavelength of radiation corresponding to transition R to Q. अब यहां से देखो ट्रांजिशन कहां से हो रहा है, आर से कहां आ रहा है, क्यू, ठीक है, क्यू से कहां आ रहा है, पी। हाँ वही क्वेश्चन है जो पीछे पूछा गया, क्यू से कहां आ रहा है, पी आ रहा है, और फिर आर से कहां आ रहा है, पी। मतलब इसके लिए वेवलेंथ उसने दे रखा है हाँ लेमडा वन, इसके लिए वेवलेंथ उसने दे रखा है लेमडा थ्री, आर से जब पी पे आ रहा है, ठीक है, लेमडा वन, लेमडा टू और लेमडा थ्री दे रखा है। इसके लिए वेवलेंथ उसने लेमडा वन, लेमडा, पर वही क्वेश्चन है जो पीछे क्वेश्चन किए मैंने। सिमिलर क्या करना था, ई एनर्जी क्या होनी चाहिए थी, आर से जो पी का एनर्जी है, एनर्जी ऑफ आर से पी जो हम लोग आ रहे हैं वो किसके इक्वल होगा, ये एनर्जी आर से क्यू, आर से क्यू और फिर क्या क्यू से पी, इन दोनों के एनर्जी किसके इक्वल होगा, आर से पी से जो एनर्जी आ रही है वो इसके इक्वल होगा। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं वहां से, ई इक्वल टू आर से क्यू और ई इक्वल टू आर से कहां आ रहा है, क्यू से पी आ रहा है, यही आ रहे हैं क्या। तो हम इसके लिए क्या लिख सकते हैं, एनर्जी के फॉर्मूले लगा दो। तो हम लोग लेमडा के टर्म में आंसर दे रखा है तो लेमडा वाले ही फॉर्मूला लगा ले कि एच सी बाई, और इसके लिए हम लोग क्या होगा लेमडा थ्री, इसके लिए हम लोग आर से क्यू आ रहे हैं, उसके लिए हमें वैल्यू दे रखा है लेमडा टू, और यहाँ से हमारा one by lambda one, S C by lambda, S C से एस सी तो कैंसिल हो चुका, तो one by lambda three equal to one by lambda two plus one by lambda one. ये अच्छा क्वेश्चन था, पर इस बार उसने सीधा फॉरवर्ड डायग्राम बना के नहीं दिया, उसने क्या किया, क्वेश्चन को स्ट्रेट फॉरवर्ड घुमाने की जगह उसने लिखा कि energy of P Q R, तुम खुद करो ये चीजों को कि कैसे बनाओगे ये डायग्राम। अभी तक पीछे वाले क्वेश्चन में क्या था, उसने डायग्राम बना के दे दिया था, बस यही क्वेश्चन तो था, उसने रिलेशन पूछ लिया। इस वाले में भी रिलेशन पूछा पर उसने बोला नहीं, इस बार उसने मेंशन नहीं किया कि डायग्राम बना के दिया ही नहीं, डायग्राम खुद बनाओ और आंसर बताओ इसका क्या होगा। और बोला उसने ट्रांजिशन बता दी कि आर से क्यू हो रहा है, क्यू से पी हो रहा है और आर से पी हो रहा है, मतलब इसका क्या है, इसका एनर्जी यहां से जो ट्रांजिशन हो रहा है और यहां से जो ट्रांजिशन हो रहा है वो किसके इक्वल होगा, आर से पी पे जो आ रहा है इन दोनों को जोड़ेंगे तो इसके ही इक्वल आएगा, सीधी सी बात है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो इसके ही इक्वल आएगा। तो अगर इसके इक्वल आ रहा है तो रिलेशन मैंने उसने रिलेशन पूछा था तो ये ऑप्शन हमारा क्या आ रहा है, correct, B is the correct answer है हमारा। आ जाओ next question, the value of N two plus N one and N N two का स्क्वायर माइनस एन वन का square of for helium high atomic spectrum are four and eight. मतलब इन दोनों का प्लस से कितनी वैल्यू एटॉमिक स्पेक्ट्रम की वैल्यू दे रखी है फोर, और एन टू का स्क्वायर माइनस एन वन की वैल्यू कितने एटॉमिक स्पेक्ट्रम की वैल्यू दे रखी है एट। मतलब उसने एक चीज मेंशन किया है कि N two plus N one कितना दे रखा है एट, ये हम मैंने मान लिया कि इक्वेशन वन है, इसने एक वैल्यू इसने दे दिया एटॉमिक स्पेक्ट्रम को दोनों को ऐड कर रहे हैं तब उसकी वैल्यू क्या आ रही है हमारी फोर। दूसरा उसने बोला कि एन टू का स्क्वायर है माइनस एन वन का स्क्वायर है, उसकी वैल्यू मैंने दे रखी है एट, ये फोर है, ये फोर दे रखा है, ठीक है। क्या मैं इसको लिख सकता हूं? ये तो लिख ही सकता हूं, एन टू का स्क्वायर माइनस एन वन का स्क्वायर, एक मिनट, हाँ अब यहां देखो, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं। अब ये तो मैथमेटिक्स है, N two plus N one, ठीक है, A square minus B square, तो हम उसको क्या लिख सकते हैं, A plus B into A minus B लिख सकते हैं। वही किया मैंने। क्या इसकी वैल्यू हमें पता है? क्या इसकी वैल्यू पता है? यही था, फोर है, तो हम लोग क्या यहां से निकल के आ गया N two minus N one equal to, यहाँ क्या पुट कर दूं, फोर, ये वैल्यू, ये वैल्यू पुट करूं, इसकी वैल्यू वन की वैल्यू हमने कहाँ पुट कर दिया, यहाँ पुट कर दिया, इक्वल टू क्या आ गया हमारा एट। अब यहाँ से वैल्यू आ गई हमारी N two minus N one की वैल्यू कितनी आ गई हमारी टू। सेकंड इक्वेशन हमारा ये बन गया है। फर्स्ट इक्वेशन हमारा ये था, सेकंड इक्वेशन हमारा क्या बन गया ये। अब दो अननोन है, दो इक्वेशन है, तो क्या हमें एन टू एन वन की वैल्यू पता चल जाएगा? दो अननोन है, दो इक्वेशन गिवन है, तो क्या हमें एन वन एन टू की वैल्यू पता चल जाएगा? तो और यहाँ, यहाँ पहला देखो N two plus N one की वैल्यू क्या दे रखा था फोर, और दूसरा N two minus N one की वैल्यू क्या आई है हमारी टू। मैंने पूरी इक्वेशन को क्या कर दिया, पूरी इक्वेशन को मैंने ऐड कर दिया, ठीक है। मैं ऐड कर रहा हूं इक्वेशन को, ये क्या हो जाएगा कैंसिल, ये हमारा क्या हो जाएगा two N two equal to क्या आ रहा है हमारा सिक्स। यहां से हमें एन टू की वैल्यू क्या पता चल चुका थ्री। अब किसी को एन टू को वैल्यू एक में पुट कर दो, यहां ही पुट कर दो, क्या आ जाएगा एन वन कितना निकल के आ जाएगा हमारा वन। दोनों इक्वेशन में से किसी में एक पुट करो एन टू की वैल्यू और हमें क्या निकल के आ जाएगा एन वन की वैल्यू पता निकल जाएगा। अब उसने पूछा क्या है वहां चलते हैं। पूछा है the wavelength of emitted photon when electron jump from N two to N one. अब पहली बात हमें एन टू एन वन पता ही नहीं था, पर उसने दो इक्वेशन गिवन दे रखा था कि एक बार उसने बोला एटॉमिक स्पेक्ट्रा है जो N two plus N equal to four है, और एक एन टू एन टू का स्क्वायर माइनस एन वन का स्क्वायर है, उसका एटॉमिक स्पेक्ट्रा की वैल्यू है एट है। उसने स्टेट नहीं बोला एन टू एन वन की बोला वैल्यू नहीं बताया उसने, उसने पहले एन टू और एन वन की वैल्यू को निकलवाया है। तो आ जाओ यहां, निकलवाने के बाद यहां से एन टू और एन वन पता चल चुका है हमारा। वेवलेंथ ही पूछा है तो मैंने राइडबर्ग फॉर्मूला लगाना स्टार्ट किया। यहां से सुनो, R H देख लेते हैं कौन सा आइटम के लिए, हीलियम आयन के लिए बात कर रखा है, तो यहाँ से टू का स्क्वायर, यहाँ से वन, एन वन क्या लेके आए हो, वन का स्क्वायर माइनस एन टू क्या लाए हो, थ्री का स्क्वायर। अब यहाँ से आ जाओ one by lambda R H into four, यहां से क्या हम बोल सकते हैं one minus one by nine, यही आ रहा है। One by lambda equal to क्या आ रहा है, R H into four, nine minus one, यही आएगा, नाइन एलसीएम नाइन हो जाएगा, नाइन माइनस वन, तो यहां से हमारा क्या आ जाएगा eight minus eight by nine, यही आएगा हमारा। पर उसने पूछा क्या है हमारा, लेमडा की वैल्यू पूछ रखा है, तो यहां से हम लेमडा क्या बोल सकते हैं, इस तरफ लेके जाओ, इस तरफ लेके जाओ सबसे अच्छा, यहाँ आ जाओ नाइन, इस तरफ से नाइन लाओ, और यहाँ से क्या हो गया thirty two R H equal to हमारा यहाँ लेमडा। यही वेवलेंथ पूछ रखा है, यही वेवलेंथ पूछ रखा है क्या, देखो तो यही वेवलेंथ पूछ रखा है, मैंने कुछ नहीं किया, केवल नाइन को इस तरफ ले गया और जो न्यूमरेटर में है उसे मैंने डिनोमिनेटर में ले आया, क्योंकि वन बाई लेमडा की वैल्यू निकाले हो, हमें तो पूछा है वेवलेंथ की वैल्यू। अब यहाँ देखो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है हमारा। पहले उसने मेरा आंसर आया क्या है, आंसर आ क्या रखा है nine by thirty two R H. यहाँ देखना thirty two by nine R H, ये ऑप्शन क्या हो चुका हमारा इनकरेक्ट। इसमें उसने ऑप्शन में हाँ नाइन बाई थर्टी टू तो है, पर आर एच हमारा वैल्यू क्या है ऊपर में है, तो ये भी ऑप्शन हमारा क्या हो चुका है इनकरेक्ट। अब हमारा वैल्यू क्या आया है nine by thirty two R H, तो ये ऑप्शन हमारा क्या है nine by thirty two R H is the correct answer. तो इस क्वेश्चन का nine by thirty two R H क्या है हमारा करेक्ट आंसर है। और इस क्वेश्चन को उसने straight forward N one N two दिया नहीं है, एन वन एन टू को उसने पहले क्या करवाया, फाइंड आउट करवाया है। तो ऐसे क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान में रखना, टेस्ट होते हैं तो ऐसे क्वेश्चन को कर सकते हो, अच्छा क्वेश्चन है। और इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मार्क करना, स्टार मार्क। ये क्यूज नंबर सिक्स थे और एटॉमिक स्ट्रक्चर टू का बोल सकते हो कि क्यूज है ये पूरा क्यूज, टोटल क्यूज सिक्स है, पर ये इसके quiz, quiz number atomic structure का टू है। नेक्स्ट क्यूज जो है, इस क्यूज में क्वेश्चन अटेम्प्ट करना सिखा रहा है कि तुम्हारे स्पीड को बताएगा कि हाँ कितना अच्छे से तुम अटेम्प्ट कर रहे हो। अगर इस क्यूज को तुम अपने सब्जेक्ट को इम्प्रूव कर सकते हो, क्योंकि इसमें क्वेश्चन जो दिए जाते हैं वो थोड़ा सा एडवांस लेवल भी दिए जाते हैं कि उस क्वेश्चन में कि आप कैसे, आपको एक टाइम लिमिट दिया जाता है, उतने टाइम लिमिट में उस क्वेश्चन को करना होता है। तो सबसे पहले ये तो हमें हमें यह समझना चाहिए कि यह स्पीड को बढ़ा सकता है। दूसरा कि हमें कंसेप्चुअल बहुत स्ट्रॉन्ग करता है ये क्यूज। तो क्यूज जब देने से पहले जो क्यूज का टॉपिक है वो पता कर लो और उस क्विज को पहले उस टॉपिक को तैयार कर लो और क्यूज देने के लिए बैठो। और कैलकुलेटर वैलकुलेटर बाद में रखना, क्योंकि कैलकुलेटिव पूछता नहीं है, जेईई मेंस चाहे jee advance, ये कैलकुलेटिव पूछता नहीं है। तो तुम थोड़ा सा पेशेंस के साथ ये क्यूज जब जो क्यूज में आ रहा है उस क्यूज का प्रिपेयर करो और फिर जाकर मान ले मैंने वो अगले क्यूज में मैंने डी ब्रॉगली की बात कर दी तो हम डी ब्रॉगली पढ़ के चलते हैं और डी ब्रॉगली की क्वेश्चंस थोड़ा सा देख लेना, फिर उसके बाद क्यूज देना। चलो thank you so much, next quiz में मिलेंगे।